हेलो बच्चों, welcome back. So last lecture में हम लोगों ने एक्सपोनेंशियल फंक्शन और लॉगरिथमिक फंक्शंस को एक्सप्लोर किया था और उससे पहले हम लोगों ने पॉलिनोमियल फंक्शंस को एक्सप्लोर किया था। आज के लेक्चर में हम लोग नेचर के अंदर modulus function को एक्सप्लोर करने जाएंगे और modulus function हमारा वहां यूज होता है जहां पर हमें सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड की नीड होती है। अब इसके graph किस तरह बनते हैं, तो आज के लेक्चर में हम लोग इसके ग्राफ्स को एक्सप्लोर करेंगे। हम लोग एक्सप्लोर करेंगे इसकी डोमेन्स एंड रेंज को और modulus function बेसिकली इसका सिंबल क्या होता है, ये सारी चीजें हम लोग देखने वाले हैं। तो चलो उस चीज को शुरू करते हैं। अब यहां पर हम जानते हैं कि पॉलिनोमियल फंक्शन कैसा दिखता है। अगर, अ, a, a naught plus a one x plus a two x square plus a three x cube, इस फॉर्मेट में अगर मुझे कोई फंक्शन नजर आता है जहां पर एक्स की पावर एन आपका एक होल नंबर होता है, हम कहते हैं कि this is a polynomial function. अगर लॉग एक्स या लॉग के अंदर कोई फंक्शन आपको नजर आता है तो हम कहते हैं कि लॉगरिथमिक फंक्शन है। अगर a to the power x type में नजर आता है तो वो एक्सपोनेंशियल फंक्शन है। सिमिलरली अगर कोई फंक्शन इस तरह से नजर आए कि उसके आगे आपने दो ऐसे बार्स लगा दिए हैं, ठीक है, दो ऐसे बार लगा दिए और अंदर कोई भी इक्वेशन है, मान लो अंदर कोई एक फंक्शन ही है, ठीक है, तो इसी को बोलेंगे, यहां पर हम लिखेंगे g x is equal to mod f x. अब यहां पर इस मॉड को लगाने से हम बेसिकली एक चीज सिंबलाइज करना चाहते हैं, वो ये है कि if F of x या फिर जो इसके अंदर वैल्यू है that is greater than zero, greater than equal to zero, g x आपका हो जाएगा एफ एक्स के इक्वल। अगर तो वो पॉजिटिव है तो सेम वो एफ एक्स के बराबर यानी कि पॉजिटिव वैल्यू आ जाएगी। और अगर यहां पे आता है if, uh, f of x, f of x is less than zero, then g of x will be negative f of x, ठीक है। अब इसकी भावनाओं के साथ जुड़ना है बस, उसके बाद आपका ये मॉड फंक्शन फिनिश, ठीक है, और हम इसको जहां चाहे वहां यूज कर सकते हैं रियल लाइफ के अंदर। अब इसकी भावनाएं क्या हैं? भावनाएं ये हैं कि अगर एफ ऑफ एक्स की वैल्यू लेस देन जीरो है, it means as a output ये एक नेगेटिव वैल्यू देगा, ठीक है। और मुझे क्या चाहिए, मॉड फंक्शन का जो रोल है वो ये है कि वो ये है कि it always gives you positive output. Mod function क्या देगा आपको, हमेशा पॉजिटिव आउटपुट देगा। तो अगर इसकी वैल्यू नेगेटिव है तो नेगेटिव को पॉजिटिव बनाने के लिए हमें क्या करना चाहिए, उस फंक्शन की वैल्यू नेगेटिव आएगी और उसके आगे अगर मैं एक नेगेटिव साइन इंप्लीमेंट कर दूं, ऐड कर दूं यहां पर, तो negative multiply negative will give you a positive value, as simple as that. तो मॉड फंक्शन का काम यह है कि हम यहां पर सबसे सिंपलेस्ट मॉड फंक्शन लेते हैं। Let's say f of x is equal to mod x, ठीक है। सो अगर इसमें मैं x का इनपुट देता हूं वन तो f ऑफ वन की वैल्यू आएगी वन, और अगर मैं x का इनपुट देता हूं माइनस वन तो f ऑफ माइनस वन की वैल्यू आएगी mod of minus one which is equal to one. तो इन दोनों की वैल्यू f ऑफ वन की वैल्यू और f ऑफ माइनस वन की वैल्यू यहां पर क्या हो गई, सेम हो गई। बस इतना ही काम है मॉड फंक्शन का, ठीक है। अब इसके जरिए हम क्या कर सकते हैं, इसके जरिए हम क्या कर सकते हैं और हमें क्या करना चाहिए, हमें करना चाहिए मल्टीपल सिचुएशंस को, मल्टीपल परिस्थितियों को ऑब्जर्व करना चाहिए under mod function, that's it. और उसकी शुरुआत हम लोग करेंगे इसके graph के साथ। तो हम सबसे सिंपलेस्ट मॉड फंक्शन यानी कि f of x is equal to mod x का graph बनाते हैं, एंड then उसके बाद जो मैथमेटिकल ऑब्जर्वेशन और, अ, ज्ञान in the form of language हम गेन करेंगे उस ज्ञान की मदद से, उस लैंग्वेज की मदद से हम फर्दर कंटिन्यू करते जाएंगे और डीप डाउन इसमें एक्सप्लोरेशन हमारी जारी रहेगी। तो वो एक्सप्लोरेशन क्या है, तो शुरू करेंगे हम लोग यहां पर उसके graph के साथ, ठीक है। सो यहां पर मैंने फंक्शन लिया f of x is equal to mod x। अब मैं इसका graph बनाना चाहता हूं, ठीक है। तो इसका graph बनाने के लिए मैं क्या कर सकता हूं, सबसे पहले तो अपनी वाई एक्सिस लूंगा एंड then यहां पर मैं अपना एक्स एक्सिस लेता हूं, ठीक है। अब यहां पर मेरा वाई एंड एक्स एक्सिस आ चुका है। अब यहां पर एक्स में इनपुट देते हैं और ये मेरा वाई क्या है, f of x which is equal to mod x। अगर x का इनपुट वन होगा तो आउटपुट क्या आएगा, वन। अगर x का इनपुट टू होगा तो आउटपुट क्या आएगा, टू। x का इनपुट थ्री होगा तो आउटपुट क्या आएगा, three. As simple as that, ठीक है। <coughs> जीरो पे उसका इनपुट क्या होगा, जीरो। जीरो इनपुट पर आउटपुट क्या होगा, जीरो होगा। अब x की वैल्यू माइनस वन होगी तो आउटपुट आएगा प्लस वन। जब x की वैल्यू माइनस टू होगी तो आउटपुट आएगा माइनस, और सॉरी प्लस टू। जब x की वैल्यू माइनस थ्री होगी तो आउटपुट आएगा प्लस थ्री। तो यहां पर जो लाइन बन रही है वो कुछ इस तरीके से जा रहा है, ठीक है, वो कुछ इस तरीके से जा रहा है। So this is your graph of mod function, as simple as that. अब इस मॉड फंक्शन के graph को अगर मैं कंपेयर करता हूं जो इसका नियरेस्ट graph है, यानी कि f, f, f two x लेता हूं मैं, जो कि है f of x equal to x के साथ, f of x equal to x के साथ अगर मैं इसको कंपेयर करूं तो वो graph किस तरह से होगा, आप जरा उसको देखना, ठीक है। आपको यहां नजर आएगा कि f of x equal to x का graph कुछ ये होगा, ये यहां से कंटिन्यू करेगा इसी डायरेक्शन में। माइनस वन पे value minus one, minus two पे वैल्यू माइनस टू, माइनस थ्री पर value minus three, as simple as that. और अब यहां पर जो की ऑब्जर्वेशन हम कर सकते हैं वो ये है कि इस जोन को अगर मैं देखता हूं, इस जोन को अगर मैं देखता हूं तो नेगेटिव एक्स वाले जोन में जहां पर इनपुट आपके नेगेटिव्स हैं उस वाले जोन में आपका graph क्या हुआ है, वो सिंपली यहां से उठकर पॉजिटिव जोन में चला गया है। या फिर मैं कह सकता हूं कि ये एक मिरर की तरह एक्ट कर रहा है और यहां पर नेगेटिव नंबर्स, जो भी आपका नेगेटिव आउटपुट आने वाला था वो पॉजिटिव, जो ये आपकी एक्स एक्सिस है, सॉरी पॉजिटिव नहीं, जो ये एक्स एक्सिस है और to be precise negative x axis वाला जो जोन है उसमें उसका मिरर हो गया है। और हमेशा ये नेगेटिव एक्स एक्सिस नहीं होता है, ठीक है, कई बार आपका graph यहां से भी बन रहा होता है, तो हम उसके लिए कहेंगे कि एक्स एक्सिस पे वो मिरर हो गया जब भी आपकी वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव होगी, जब भी आपकी वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव होगी। सो यहां पर हमने graph को ऑब्जर्व किया। अब ये बड़ा ही बेसिक सा फंक्शन था, ठीक है, हमने इसको ऑब्जर्व किया, बट इस ऑब्जर्वेशन से अब हम बड़े बड़े ऑब्जर्वेशंस को बहुत आसानी से कर सकते हैं, बिकॉज अब हमारे पास वो मैथमेटिकल लैंग्वेज आ चुकी है जिसके जरिए हमको और भी ज्यादा परिस्थितियों में, अ, कम्युनिकेट करना होगा। तो हम देखते हैं इसको कम्युनिकेट कैसे करते हैं, जो अभी तक का ज्ञान है हमारे पास। तो इसके बेसिस पर, इसके बेसिस पर मैं इस फंक्शन को, अगर इस मॉड फंक्शन को लिखना चाहूं तो कैसे लिख सकता हूं, मैं लिख सकता हूं y equals f of x will be equal to, will be equal to, जो y इक्वल टू एक्स वाला graph है उसमें देखूं तो जहां पर ये जीरो हो रहा है उसके, उसका राइट साइड एंड जीरो का लेफ्ट साइड, ठीक है। जीरो के राइट साइड में ये एफ ऑफ एक्स जो है वो एफ एक्स के बराबर है, एफ टू एक्स के बराबर है, यानी एक्स के इक्वल है, ठीक है। So this is equal to x for x greater than equal to zero. यहां पर तो ये x की तरह बिहेव कर रहा है क्योंकि x की वैल्यू आप पॉजिटिव डालोगे तो आउटपुट आपका पॉजिटिव आएगा, so we have no issue. But जब आप ज-, जैसे ही जीरो के इस साइड आते हो, यानी आप x की वैल्यू इनपुट में नेगेटिव डालना स्टार्ट करते हो तो यहां पर x की वैल्यू नेगेटिव होगी, लेकिन यहां पे मैं लिखता हूं x लेस देन जीरो, तो x की वैल्यू नेगेटिव होगी, आपको उसको पॉजिटिव बनाना है। तो जब रिजल्ट ही आपका नेगेटिव है, उस नेगेटिव को आपको पॉजिटिव रिजल्ट में कन्वर्ट करना है, तो उसके आगे नेगेटिव लगा दो। तो यहां पर देखो नेगेटिव मैंने लगा दिया। अब x की वैल्यू डालो minus one, so minus minus one will be your plus one, minus two डालो, minus minus two will be your plus two, as simple as. तो ये जो फंक्शन है, जो ये मॉड फंक्शन है, ये स्प्लिट हो गया दो सिंपल फंक्शंस के अंदर, ठीक है। अब हम यहां पर शुरू करते हैं फर्दर अपना एक्सप्लोरेशन। तो मॉड फंक्शन को हमने देख लिया और साथ ही साथ फर्दर एक्सप्लोर करने से पहले हम यहां पर domain भी लिख लेते हैं। domain क्या होगा? ऑल रियल नंबर दिख ही रहा है, पॉजिटिव एक्स में प्लस इंफिनिटी तक जाओ, नेगेटिव एक्स में माइनस इंफिनिटी तक जाओ, तो domain ऑल रियल नंबर। लेकिन रेंज यहां पर है आपकी, रेंज यहां पर सिर्फ पॉजिटिव है, so that will be positive real numbers are positive, ठीक है। सो ये रहा आपका domain and range for mod function, specifically ये वाला, ठीक है, मॉड एक्स के लिए। अब हम क्या करते हैं, अब हम यहां पर क्या करते हैं कि मॉड के अंदर एक फंक्शन डालते हैं। तो हमने क्या किया, मॉड के अंदर लिया लीनियर फंक्शन, ठीक है, मॉड के अंदर लिया हमने लीनियर फंक्शन, यानी कि जो पॉलिनोमियल फंक्शन हम लोग जानते हैं, शुरुआत हम उससे करना स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर ये आ गया मेरे पास मेरा वाई एक्सिस, ये आ गया मेरे पास एक्स एक्सिस, ठीक है। अब लीनियर फंक्शन मैंने लिया ax plus b, mod of ax plus b। अब मैं जानता हूं कि लीनियर फंक्शन का graph कैसा होगा, मेरा एक स्ट्रेट लाइन होगा, ठीक है। और ये वाला जो फंक्शन है इसका रूट कहां पर होगा, जहां पर y की वैल्यू जीरो आएगी। तो मैं की पॉइंट्स निकालता हूं ऑब्जर्वेशन के लिए, ax plus b zero, x is equal to minus b upon a। तो लेट से माइनस बी अपॉन ए यहां पर लाई करता है, ठीक है, जो माइनस बी अपॉन ए करके आप रिजल्ट आएगा, लेट से वो यहां लाई करता है, ठीक है। तो अब यहां पर जो graph होगा मेरा, वो graph बेसिकली कुछ इस तरह से होगा, क्योंकि ये स्ट्रेट लाइन बनाएगा। ये मेरा graph कुछ इस तरीके से होगा जैसा कि आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है। किसका? Ax plus B का। ये graph है आपका ax plus b का। लेकिन अब देखो होगा क्या, अब होगा ये कि जब तक आप ये वाली वैल्यू जो कि है माइनस बी अपॉन ए, इसके लेफ्ट साइड की वैल्यूज को इनपुट दे रहे हो, तब तक आपके जो सारे y हैं वो देखो जो आउटपुट है वो सारा का सारा क्या आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है। सारे आउटपुट आपके क्या आ रहे हैं, पॉजिटिव आ रहे हैं। सो मॉड फंक्शन के अंदर यहां पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। आपने x का इनपुट दिया, पॉजिटिव वैल्यू आई, तो मॉड के अंदर पॉजिटिव वैल्यू है, वही वैल्यू आउटपुट में आ जाएगी। लेकिन जैसे ही आप इस जोन में आते हो, इस जोन में आते हो, आप देख रहे हो कि y की वैल्यू आपकी क्या हो जाती है, नेगेटिव हो जाती है। तो यहां पर क्या होगा, ठीक आपकी जो ये नेगेटिव वैल्यू है, जो भी रिजल्ट आया है बस उसमें से नेगेटिव हट जाएगा, पॉजिटिव वैल्यू आ जाएगी। इट मींस कि अगर मैं यहां पर ऊपर की तरफ देखूं तो मेरा फाइनल graph कुछ इस तरीके से होगा। मेरा फाइनल रिजल्ट जो बनेगा वो इसी को इस एक्सिस पर मिरर कर दिया जाएगा, ठीक है, और वो कुछ इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है। जितना गैप यहां था उतना ही गैप ऊपर होगा इस तरीके से। और यहां पर अगर वैल्यू मान लो माइनस सेवन माइनस वन है तो यहां पर क्या हो जाएगी, प्लस वन। यहां पे वैल्यू माइनस टू है तो यहां हो जाएगी प्लस टू, यहां पर माइनस थ्री है तो यहां पर हो जाएगी प्लस थ्री, दैट्स इट। तो ये graph है ए एक्स प्लस बी का, और ये जो graph है मेरा ये और इस पॉइंट पे इसने शार्प टर्न लिया। ये वाला graph जो है, जो ये ब्लू कलर का graph है, ये graph है आपका mod a x plus b का, एज सिंपल एज दैट। तो अब आपने अगर मॉड फंक्शन के अंदर लीनियर फंक्शन लिया है, ठीक है, तो आपकी domain क्या आ रही है, all real number, you can see all real number आ रही है। और रेंज क्या आ रही है, रेंज को अगर मैं देखूं तो अगेन वो जीरो से लेकर प्लस इंफिनिटी तक जाएगी, तो रेंज हो जाएगा all positive real numbers, as simple as that. तो देखो आसान है ना ऑब्जर्व करके सारे रिजल्ट्स तक पहुंचना। अब यहां पर तो यहां हमने क्या देखा, अगर कोई लीनियर पॉलिनोमियल फंक्शन मॉड के अंदर है तो उसकी domain और रेंज को हमने एक्सप्लोर कर लिया। ये चीजें याद नहीं करनी है, खुद सेल्फ स्टडी करके हमें एक्सप्लोर करना है ताकि हमको ये अनंत समय तक हमेशा हमारे माइंड में रहे in the form of my habit, ना कि ये एक मेमोरी बना के रखूं जिसको मुझे वक्त आने पर यूज करना पड़े, क्योंकि मेमोरीज डिलीट हो जाती हैं लेकिन हैबिट डिलीट नहीं होती है। ठीक है, चलो तो अब बढ़ते हैं आपके इसी के अंदर हम लोग क्या करते हैं, एक क्वाड्रेटिक फंक्शन लेते हैं। ठीक है, अगला पार्ट क्या है, यहाँ पे लीनियर फंक्शन की जगह अब लीनियर से नेक्स्ट लेवल पर जाना है, तो हम चले गए क्वाड्रेटिक फंक्शन पर। अब क्वाड्रेटिक फंक्शन है मेरे पास, क्वाड्रेटिक फंक्शन को हम लोग अपनी कंडीशंस के हिसाब से पहले एक्सप्लोर करेंगे। तो क्वाड्रेटिक फंक्शंस का जो graph होता है वो किस तरह का होता है, पॉलिनोमियल में हम देख चुके हैं, या तो वो ऐसे होगा, ठीक है, वो यहां भी हो सकता है, ठीक है, फर्क नहीं पड़ता है, या तो वो एक्स एक्सिस को सिर्फ एक बार टच करेगा, ठीक है, या फिर वो एक्स एक्सिस को दो पॉइंट पे क्रॉस करेगा। मैक्सिमम रूट्स, यानी कि यहां पर रूट्स के जरिए हमें ऑब्जर्वेशन करना है, तो यहां पर तीन कंडीशंस आएंगे, नो रूट्स, ठीक है, अगली कंडीशन आएगी वन रूट, ठीक है, और अगली कंडीशन आएगा टू रूट्स। यही आपके मैक्सिमम सिचुएशन होंगे एक, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन के अंदर। तो अगर, अगर नो रूट्स हैं, ठीक है, तो domain क्या हो गई, अगर नो रूट्स हैं तो आपकी domain और यहां पर रेंज, domain हो गई ऑल रियल नंबर और रेंज क्या हो जाएगी, नो रूट्स वाले केस में जो मिनिमम वैल्यू है वहां से लेकर प्लस इंफिनिटी तक, नो रूट्स वाले केस में मिनिमम वैल्यू जो है वहां से लेकर प्लस इंफिनिटी वाले केस तक। तो नो रूट्स में आ जाएगा आपके पास, नो रूट्स में आ जाएगा आपके पास minimum value till infinity, minimum value included रहेगा। अब नो रूट वाले क्वाड्रेटिक इक्वेशंस आपको कैसे नजर आते हैं, जब आप कोई परफेक्ट स्क्वायर बनाओगे, जब आप कोई परफेक्ट स्क्वायर बनाओगे तो नो रूट वाले केस में क्या आएगा आपके पास, x प्लस ए का होल स्क्वायर, आपको ये स्क्वायर मिलेगा और यहां पर एक वैल्यू होगी प्लस में, प्लस में b, इस तरह का वो बन जाएगा। इससे क्या होगा, y की मिनिमम वैल्यू क्या आएगी, positive b, provided b is greater than zero. ठीक है, अब हम मैथमेटिकल लैंग्वेज में बात करने लगे हैं। ठीक है, सोच के देखो, अगर तो मेरा क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो भी है a x square plus b x plus c के फॉर्म में दिया है, मैंने उसमें परफेक्ट स्क्वायर बनाया, ठीक है, तो वो x प्लस ए का परफेक्ट स्क्वायर बन गया और उसमें प्लस में एक कांस्टेंट बचा। प्लस में जो कांस्टेंट है अगर वो पॉजिटिव है, ठीक है, अगर वो पॉजिटिव है तो इस इक्वेशन के कोई रूट नहीं होंगे क्योंकि इसकी मिनिमम वैल्यू ही पॉजिटिव बी होगी। ठीक है, अब मैं कहूं कि मुझे ऐसी इक्वेशन कब मिलेगी जब मैं परफेक्ट स्क्वायर बनाऊं, वो सिर्फ एक ही बार टच कर रहा हूं, तो वहां पर y आपका सिंपली x प्लस ए का होल स्क्वायर प्लस में जीरो आएगा, यानी b की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, एज सिंपल एज दैट। और मुझे कब दो रूट्स मिलेंगे, कब दो रूट्स मिलेंगे, जब y is equal to x plus a का होल स्क्वायर प्लस में b, लेकिन b लेस देन जीरो, या फिर आप इसको ऐसे लिख सकते हो b को पॉजिटिव ही रहने दो, यहां पर नेगेटिव लगा दो।
यानी कि बी वाली जगह पर अगर आप प्लस लिख रहे हो तो बी की वैल्यू नेगेटिव होनी चाहिए, अगर माइनस लिख रहे हो तो बी की वैल्यू पॉजिटिव होनी चाहिए। थोड़ा हम मैथमेटिकल एप्टीट्यूड अपना और ज्यादा एनहांस कर रहे हैं और कुछ नहीं, ठीक है। तो इस फॉर्म में अगर ट्रांसफॉर्म होता है एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन तो उसके दो रूट्स हैं। अगर प्रॉपरली एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाता है और प्लस में जीरो रहता है यानी कुछ नहीं रहता है तो वो एक बार टच करेगा, और अगर प्लस में पॉजिटिव नंबर आता है तो उसके नो रूट्स होंगे, एक भी रूट उसका नहीं होगा। और यहां से हमारे पास आ जाता है नो रूट वाले केस में minimum to infinity, minimum to infinity इस वाले केस में, ठीक है। अब आते हैं वन रूट वाले केस में, तो डोमेन ऑल रियल नंबर और रेंज क्या होगी आपकी, क्योंकि इसमें एक रूट है, ये एक्स एक्सिस को टच करेगा एक बार, यानी कि वैल्यू क्या होगी मिनिमम इसकी जीरो होगी, तो जीरो टू इन्फिनिटी, ठीक है। अब टू रूट्स वाले केस में क्या होगा, now we have to observe two roots वाला केस, तो उसके अंदर हमें यहां प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि इसके आगे सारी वैल्यूज पॉजिटिव हैं, इसके पीछे सारी वैल्यूज पॉजिटिव हैं। अगर आप देखो y के साथ वो पॉजिटिव जोन में मैप हो रही हैं, ठीक है, लेकिन जो वैल्यूज यहां पर लाई करती हैं वो सारी वैल्यूज y में नेगेटिव आती हैं, तो ठीक इसका मिरर हो जाएगा इस x एक्सिस से और ये बन जाएगा graph कुछ इस तरीके से, ठीक है। यानी कि जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन का graph आपका ऐसे था, अब वो graph आपका कैसा हो गया है, अब वो graph यहां तक तो सेम रहेगा, यहां तक भी सेम रहेगा और इसका मिरर हो जाएगा कुछ ऐसे, एज सिंपल एज दैट। और इससे मैं मिनिमम वैल्यू देख सकता हूं, मॉड अगर क्वाड्रेटिक इक्वेशन के अंदर है तो मिनिमम वैल्यू क्या होगी, zero all the way to, क्योंकि यहां से तो ये आगे बढ़ते जाएंगे, all the way to infinity, यानी कि, अ, डोमेन रियल नंबर और जो रेंज है जीरो से लेकर इंफिनिटी तक आ गया मेरे पास। तो जब कोई रूट नहीं है तब मिनिमम से इंफिनिटी तक हम जा रहे हैं, तब मिनिमम से लेकर इंफिनिटी तक हम लोग जा रहे हैं, एज सिंपल एज दैट। अब यहां पर यह है हमारे पास वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन जिसमें इक्वेशन लिखी हुई है a x square plus b x plus c के फॉर्म में, ठीक है। लेकिन अगर मैं इस पूरे को ब्रैकेट में लेके इसके आगे माइनस लगा दूं तो मेरे graph कैसे होंगे, तो मेरे graph यहां पर हो जाएंगे देखो ठीक उल्टे, ठीक है, ठीक उल्टे हो जाएंगे। और अब उनको भी एक्सप्लोर करते हैं, वो graph मेरे कुछ इस तरह से नजर आएंगे जिसमें, आ, कोई रूट नहीं होगा, वो वाला graph ऐसे नजर आएगा, ठीक है, जिसमें एक रूट होगा, ठीक है। पहले नो रूट वाले को ऑब्जर्व करते हैं, ठीक है। तो क्योंकि ये वाला graph इस तरीके से सारी वैल्यूज इसकी नेगेटिव हैं, सारी वैल्यूज इसकी नेगेटिव हैं, तो यहां पर एक मैक्सिमम वैल्यू है, ठीक है। यहां पर ये जो वैल्यू है ये क्या है, मेरी मैक्सिमम वैल्यू है, मैक्सिमम वैल्यू है, बट ये वैल्यू नेगेटिव में है। ऑब्जर्व करो इस बात को, ये वैल्यू आपकी y में नेगेटिव पर है और आपने उसके आगे क्या लगा दिया, मॉड लगा दिया, उसके आगे क्या लगा दिया, मॉड लगा दिया। तो ये वाला graph as it is x axis पे रिफ्लेक्ट होके ऊपर चला जाएगा, तो ये जो गैप है यहां पर आएगा और ये वाला graph जो है ये इस थोड़ा रफ हैंड बनाया लेकिन इसी के, इसी का मिरर इमेज बना रखा है, ठीक है, ये graph बन जाएगा। सो जो यहां पर मैक्सिमम वैल्यू था वो नेगेटिव में था, लेट से y की वैल्यू थी यहां पर माइनस थ्री, ठीक है, तो इसकी डोमेन क्या हो जाएगी, इसकी डोमेन तो ऑल रियल नंबर है, लेकिन रेंज क्या हो जाएगी, इसकी रेंज हो जाएगी जो माइनस थ्री है वो यहां पर बन जाएगा मिनिमम वैल्यू और वो चला जाएगा प्लस थ्री से लेकर इंफिनिटी तक, लॉजिकली सोच के देखो, ठीक है। हम लोग यहां पर बैठ के मॉड फंक्शन के अंदर कैलकुलेशंस कर रहे हैं, लेकिन सिंपल graph की मदद से हम ऑब्जर्व करके रिजल्ट बता सकते हैं। हमें सिंपली करना क्या है, पॉलिनोमियल इक्वेशन को सॉल्व करना है, जिसको परफेक्ट स्क्वायर बनाना है, जो हमने पॉलिनोमियल फंक्शन वाले पार्ट में देखा था। उसके बाद उसकी मिनिमम वैल्यू देखनी है और अपने मॉड के ज्ञान का इस्तेमाल करना है कि भाई मैं सिर्फ पॉलिनोमियल को देखूंगा, मॉड को नहीं देखता हूं। तो उसका graph ऐसे बन रहा है, मैक्सिमम वैल्यू ये आ रही है, बट मॉड लगा है तो वो मैक्सिमम वैल्यू ऊपर जाएगी तो मिनिमम वैल्यू बन जाएगा, और ये माइनस इंफिनिटी पे जा रहा है तो ऊपर रिफ्लेक्शन में वो प्लस इंफिनिटी पर जाएगा, काम खत्म। तो रेंज आ गई प्लस थ्री से लेकर इंफिनिटी तक। देखो कितना आसान है, ठीक है। अब अगर मैं लेता हूं वन रूट वाला इक्वेशन इस वाले केस में जहां माइनस बाहर की तरफ है, तो वो क्या करेगा, एक्स एक्सिस को एक बार टच करेगा। अब ये क्या होगा, ये भी रिफ्लेक्ट हो जाएगा, एक्स एक्सिस पे ऊपर चला जाएगा, यानी कि ये graph ऐसे बन जाएगा। तो उसके लिए आपके पास यही सेम रिजल्ट आएगा, domain R, domain R range zero से इंफिनिटी, ठीक है। और जब ये दो रूट्स हैं, इसके दो बार क्रॉस कर रहा है, तो उस केस में क्या होगा, उस केस में भाई यहां से यहां तक हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अगर मैं यहां से यहां तक देखूं तो पॉजिटिव है, लेकिन जो नेगेटिव है वो फिर रिफ्लेक्ट, ये जो नेगेटिव है ये भी रिफ्लेक्ट हो जाएगा। तो अगेन मिनिमम वैल्यू इस graph की क्या बनी, जीरो बनी। तो again domain range, domain real number, और जो रेंज होगी आपकी वो जीरो से लेकर प्लस इंफिनिटी तक चली जाएगी। एज सिंपल एज दैट। तो देखो क्वाड्रेटिक फंक्शन के अंदर क्वाड्रेटिक फंक्शन जो है अगर वो मॉड के अंदर होगा तो उसके graph कैसे बिहेव करेंगे और उसके जरिए इनके क्वेश्चंस को यानी कि इन सिचुएशंस को सॉल्व करना कितना आसान है। पॉलिनोमियल का ज्ञान, मॉड्यूलस का ज्ञान मिक्स किया, क्वेश्चंस हमारे सॉल्व होने स्टार्ट हो गए, एज सिंपल एज दैट, ठीक है। चलो अब अगला पड़ाव आप समझ ही गए हो, हम क्या लेने वाले हैं, मॉड के अंदर क्यूबिक फंक्शन, ठीक है। मॉड के अंदर हम लोग लेने वाले हैं क्यूबिक फंक्शन। तो यहां पर हम लेते हैं modulus of cubic polynomial function, ठीक है, क्यूबिक पॉलिनोमियल फंक्शन लेते हैं। पहले मॉड लगाने से पहले क्यूबिक पॉलिनोमियल का ज्ञान लेते हैं। क्यूबिक पॉलिनोमियल फंक्शन में domain क्या होता है, ऑल रियल नंबर, और रेंज क्या होता है, ऑल रियल नंबर, ठीक है। लेकिन क्योंकि मॉड लग गया है, हमें पता है कि ऑल रियल नंबर में से नेगेटिव्स आपके हट जाएंगे, ठीक है, नेगेटिव्स क्या होंगे, वो पॉजिटिव बन जाएंगे। तो अगर मैं इस graph को देखूं, एक जनरल क्यूबिक इक्वेशन का graph मेरा कुछ इस तरीके से होगा, ठीक है, जनरल क्यूबिक फंक्शन का graph मेरा कुछ इस तरीके से होगा। प्रॉब्लम कहां कहां नहीं है, ठीक है, यहां से लेकर यहां तक इट्स ऑल राइट, ठीक है, और यहां से लेकर यहां तक it's completely all right, no problem. अब क्या होगा, जो ये नीचे वाला पार्ट है इसकी रेप्लिका, मतलब सॉरी मिरर इमेज बनेगी ऊपर की तरफ, और जो इसकी रेप्लिका है इसकी मिरर इमेज बनेगी ऊपर की तरफ। तो ये रहा आपका मॉड्यूलस ऑफ क्यूबिक फंक्शन का graph जो रेड कलर में है, और क्यूबिक फंक्शन का graph जो ब्लू कलर में है, ठीक है। सो यहां पर आप देख पा रहे हो क्यूबिक फंक्शन क्योंकि उसका रेंज लॉजिकली सोचो, क्योंकि उसका रेंज ऑल रियल नंबर है, वो एक्स एक्सिस को क्रॉस करेगा ही करेगा। अब अगर वो एक्स एक्सिस को क्रॉस करेगा तो जो ये रेड कलर वाला graph है, ठीक है, वो एक्स एक्सिस को टच करेगा ही करेगा। तो मिनिमम वैल्यू इस graph की क्या होगी? Zero all the way to infinity. तो यहां पर ये domain था क्यूबिक फंक्शन का, but modulus of cubic polynomial function का graph क्या होगा? domain होगा all real number, but range होगा आपके पास जीरो से लेकर इंफिनिटी। यहां पर आपको मिनिमम मैक्सिमम ढूंढने की जरूरत नहीं है, ठीक है। सो अब अगर मैं वापस से चलता हूं अपने पॉलिनोमियल फंक्शन के graph में, तो अगर मेरे पास degree of polynomial function odd होगा तो वहां पर domain क्या होगा? ऑल रियल नंबर, रेंज क्या होगा? ऑल रियल नंबर। तो जब आपका रेंज ऑल रियल नंबर है, यानी कि जीरो भी आ रहा है, जीरो से नीचे जितने भी नेगेटिव नंबर्स हैं वो पॉजिटिव बन जाएंगे। तो अगर डिग्री मेरे पास ऑड है और mod of polynomial function, mod of odd degree, odd degree polynomial function अगर मैं लेता हूं तो domain हो जाएगा ऑल रियल नंबर, रेंज हो जाएगा सिंपली जीरो से लेकर इंफिनिटी। यानी कि अगर x की पावर वन है तो जीरो से इंफिनिटी, यानी आर पॉजिटिव। x की पावर थ्री है जीरो से इंफिनिटी, x की पावर फाइव है मैक्सिमम यानी डिग्री फाइव है जीरो से लेकर इंफिनिटी, x की पावर सेवन है जीरो से लेकर इंफिनिटी। और फिर मैं बात करूं अगर डिग्री इवन है, अगर डिग्री इवन है तो इसके लिए मैं क्या कंक्लूड कर सकता हूं, डिग्री इवन है तो उस केस में क्या होता है, हमारे पास मिनिमम वैल्यू होती है, ठीक है, मिनिमम वैल्यू होती है अगर graph ऊपर की तरफ ओपन है तो, ठीक है, मिनिमम वैल्यू टिल इंफिनिटी, ये मेरे पास क्या आता है, मेरी रेंज आती है, ठीक है। domain तो सबके लिए रियल नंबर है। <clears throat> या फिर मेरे पास आता है, या फिर मेरे पास आता है अगर मेरा graph नीचे की तरफ उसने माउथ ओपन किया है, ठीक है, अगर डिग्री मेरे पास इवन है तो, तो वहां पर आता है minus infinity to maximum value, ठीक है, minus infinity to maximum value. अब आप यहां पर खुद सोचो कि आपको, अ, इवन डिग्री वाले में क्या करना होगा, इवन डिग्री वाले पॉलिनोमियल्स में क्या करना होगा। अगर तो मिनिमम वैल्यू, ठीक है, लॉजिकली सोचो, अगर तो मिनिमम वैल्यू जो है, ठीक है, वो ग्रेटर देन जीरो है, अगर तो minimum value greater than zero है यानी कि फंक्शन की सारी वैल्यूज पॉजिटिव हैं, तो उस केस में रेंज क्या हो जाएगा, तो मैं यहां लिखता हूं एम डब्ल्यू, एम डब्ल्यू का मतलब है M V, sorry M V का मतलब है मिनिमम वैल्यू, ऐसे लिखता हूं minimum value, M I N val, ठीक है। इफ, इफ लॉजिकली देखो, if minimum value greater than zero then modulus of, modulus of, ठीक है, आ, आपका क्या है, even degree, even degree, even degree polynomial function will be, will be, ठीक है, domain तो ऑल रियल नंबर है, हम सीधा रेंज की बात करेंगे, ठीक है, रेंज विल बी यहां पे minimum value till infinity, minimum value till infinity, ठीक है। और अगर, अगर उसकी वैल्यू, अ, यहां पर, अ, क्या कहते हैं, अगले केस में आते हैं, if minimum value, if minimum value is equal to zero, यानी कि वो जो पूरा graph है वो एक्स एक्सिस को सिर्फ टच कर रहा है, उसको क्रॉस करके नीचे नहीं जा रहा है, तो उस केस में रेंज क्या हो जाएगा, उस केस में रेंज हो जाएगा सिंपली जीरो से लेकर इंफिनिटी। अगर वो उसकी मिनिमम वैल्यू, ठीक है, तो यहां पे लिखता हूं if minimum value, if minimum value is less than zero, अगर वो लेस देन जीरो है तो इसका मतलब उसने एक्स एक्सिस को क्रॉस किया है और एटलीस्ट दो बार करेगा, ठीक है। कैसे? एटलीस्ट दो बार करेगा, क्योंकि अगर वो, अ, आपका डिग्री जो है, अगर आपके पॉलिनोमियल फंक्शन का डिग्री इवन है तो उसने एक्स एक्सिस को एक बार क्रॉस कर लिया, बट क्योंकि वो ऊपर की तरफ फेस कर रहा है इसलिए वो एक बार और जाएगा जाएगा, एटलीस्ट दो रूट होंगे उसके पास, ठीक है। और अगर वो नीचे की तरफ फेस कर रहा है तो भी अगर वो ऊपर गया है तो वापस से वो नीचे आएगा, बट उस केस में आप मैक्सिमम वैल्यू देखते हो, तो जब मिनिमम वैल्यू देख रहे हो तो यहां पर दो बार क्रॉस करेगा ही करेगा, ठीक है। एक्स्ट्रा लर्निंग के लिए हम लोग जान रहे हैं। तो उस केस में क्या होगा, उस केस में ये जो नीचे गया है पार्ट, इसकी, इसकी मिरर इमेज बन जाएगी ऊपर की तरफ, तो मिनिमम वैल्यू इस graph के लिए क्या हो जाएगा, जीरो। तो यहां पर रेंज क्या हो जाएगा, यहां पर रेंज हो जाएगा जीरो से लेकर इंफिनिटी। ऑब्जर्वेशन से सारे domain और रेंज हम लोग देख पा रहे हैं, इनको याद करने की जरूरत नहीं है, इनको फील करने की जरूरत है, क्योंकि जब हम इनको फील करेंगे, हम कभी भी भूल भी गए ना, एक मिनट से भी कम वक्त लगेगा, हम इनके domain रेंजेस को देख पाएंगे जस्ट इमेजिन करके। और प्रैक्टिस तो करेंगे क्वेश्चन की, तो उससे क्या होगा, ये ऑटोमेटिकली हमारी हैबिट के अंदर समा जाएगा, और जो चीज हैबिट में आ जाती है फिर वो हम कभी नहीं भूलते हैं, ठीक है। तो ये देखो डन, तो हमने ये वाला पार्ट डन कर लिया जहां पर जो, अ, graph है मेरा, अ, डिग्री इवन होती है वो ऊपर की तरफ ओपन हो रहा है। अब मेरा graph नीचे की तरफ ओपन हो रहा है, तो हमारे पास होगी किसी एक जगह पर मैक्सिमम वैल्यू, और ये आप देख चुके हो ऑलरेडी क्वाड्रेटिक के अंदर कि अगर मैक्सिमम वैल्यू है तो वही मैक्सिमम वैल्यू क्या बन जाएगा, इसी graph का एक्स एक्सिस पर मिरर बन जाएगा जो कि ऊपर की तरफ होगा। वही मैक्सिमम वैल्यू अब बन जाएगी आपकी मिनिमम वैल्यू, वही मैक्सिमम वैल्यू क्या बन जाएगी आपकी मिनिमम वैल्यू। उसी मिनिमम वैल्यू से लेकर टिल इंफिनिटी आपको जाना है। तो यानी कि अगर मेरा डिग्री जो है इवन है तो केसेस क्या है, नो रूट, नो रूट, ठीक है। तो यहां पर नो रूट वाला केस मैक्सिमम वैल्यू के साथ क्या होगा, इफ मैक्सिमम वैल्यू, अगर मैक्सिमम वैल्यू आपकी लेस देन जीरो है यानी कि नेगेटिव में है, तो इसका मतलब उसने एक्स एक्सिस को क्रॉस नहीं किया है। अगर उसने एक्स एक्सिस को क्रॉस नहीं किया है इसका मतलब एक भी रूट नहीं होगा। तो यही मैक्सिमम वैल्यू बन जाएगा आपका मिनिमम वैल्यू जब मॉड लग जाएगा टिल इंफिनिटी, यही मैक्सिमम वैल्यू, ठीक है। तो जो यहां पर मैक्सिमम वैल्यू लेस देन जीरो है, ये मिनिमम वैल्यू ग्रेटर देन जीरो हो जाएगा, एज सिंपल एज दैट। अगर वो एक बार टच कर रहा है तो सिंपली उसी की रेप्लिका बनेगी, तो जहां ये जीरो पे टच कर रहा है, एक्स एक्सिस को टच कर रहा है, वहीं पर इसकी रेप्लिका वापस से इसका मिरर इमेज जो है वो एक्स एक्सिस को टच करेगा, तो उस केस में क्या हो जाएगा आपके पास जीरो से लेकर इंफिनिटी, अगर एक रूट है तो, सिर्फ एक रूट है तो। अब यहां पर आता है कि ये क्रॉस कर रहा है, क्रॉस कर रहा है तो भी अगर ये एक्स एक्सिस है और ये इसको क्रॉस करके ऐसे आ गया, स्टिल क्या फर्क पड़ता है, ये वाले पॉइंट से ये रेप्लिका बनेगी, ये वाले पॉइंट से इसकी रेप्लिका कह रहा हूं सॉरी मिरर इमेज बनेगी, तो मिनिमम वैल्यू क्या होगा जीरो से लेकर इंफिनिटी। तो जब क्रॉस भी कर रहा है तो भी आ जाएगा जीरो से लेकर इंफिनिटी, ठीक है। तो हमें सिर्फ सतर्क कहां रहना है, जहां पर मिनिमम वैल्यू और मैक्सिमम वैल्यू निकलती है।
अगर उस graph का मिनिमम वैल्यू निकल रहा है जो कि पॉजिटिव है तो वहीं से लेकर इंफिनिटी तक। अगर उस graph का मैक्सिमम वैल्यू निकल रहा है तो उसी मैक्सिमम वैल्यू में नेगेटिव साइन, अगर वो मैक्सिमम वैल्यू नेगेटिव है तो, अगर वो मैक्सिमम वैल्यू नेगेटिव है तो ठीक है, इस केस में देखो मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, पॉजिटिव होगी। अगर मैक्सिमम वैल्यू नेगेटिव है तो वहां से नेगेटिव साइन हटाएंगे, उसी मैक्सिमम वैल्यू को मिनिमम वैल्यू की तरह लिखेंगे, क्योंकि वही जब मॉड कर दोगे तो मिनिमम वैल्यू हो जाएगा, उस मिनिमम वैल्यू से लेकर टिल इंफिनिटी। से फॉर एग्जाम्पल मैक्सिमम वैल्यू आया माइनस एटीन, ठीक है, तो आपका रेंज क्या हो जाएगा, प्लस एटीन टू इंफिनिटी, काम खत्म। और ये लो मॉड फंक्शन के अंदर हमने लीनियर देखा, क्वाड्रेटिक देखा, क्यूबिक देखा, अब आगे देखने की जरूरत नहीं है क्योंकि अब हम डिग्री के ज्ञान की मदद से उस चीज को हम ऑब्जर्व कर पाए हैं। पहले एक एक करके देख रहे थे फ्लो बनाने के लिए, और इसी फ्लो में हमारा पॉलिनोमियल फंक्शन का पूरा ज्ञान यूज हो गया। तो जो मैंने कहा था वही बात साबित हो रही है कि जो आप सीख चुके होते हो वही आपकी लैंग्वेज बनती है फर्दर और नॉलेज गेन करने के लिए, और यहां पर वही हो रहा है, एज सिंपल एज दैट। ठीक है, चलो ये लाइन मैं बहुत यूज करता हूं एज सिंपल एज दैट, लेकिन अब यहां पर क्या है ना, क्योंकि चीजें हैं ही सिंपल, इसलिए यहां पर चीजें आसानी से समझ आ जाती हैं। हम यहां सिंप्लीफिकेशन, डेरिवेशन, फलाना ढिमका क्या क्या करते रहते हैं, जिस चक्कर में चीजें कॉम्प्लिकेटेड होती हैं। अब इसी मॉड फंक्शन के अंदर आपने फर्दर और क्या सीखा है, मॉड्यूलस ऑफ लॉग फंक्शन ले लो, लॉग एक्स ले लो, ठीक है। चलो भाई ये रहा मेरे पास। सबसे पहले लॉग एक्स के graph को देखो, यानी लॉग एक्स का ज्ञान यूज करो तो लॉग एक्स का graph आपका कुछ इस तरीके से था, जैसा कि आपको याद होगा, ये यहां से आएगा ऐसे, और ये वाला पॉइंट क्या है वन कॉमा जीरो, और यहां से बढ़ के ये इस तरीके से आगे जाएगा, ठीक है। अब जिस पॉइंट पे ये जीरो हो रहा है उसके राइट साइड में इस जोन में हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लॉग की लॉग एक्स का आउटपुट क्या आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है, ठीक है। लेकिन जो पॉइंट्स इस तरफ है उनका आउटपुट देखो नेगेटिव है, वाई में नेगेटिव है, तो ये graph क्या हो जाएगा, ठीक उसका मिरर हो जाएगा और ये इस तरीके से जाना स्टार्ट कर देगा। सो इसका domain, सबसे पहले लॉग एक्स का domain देखो, लॉग एक्स का domain क्या था, जीरो से लेकर इंफिनिटी, तो मॉड लॉग एक्स का domain क्या रहने वाला है, यही रहने वाला है, ठीक है। तो मॉड फंक्शन के अंदर एक चीज तो क्लियर है, मॉड फंक्शन, अगर आपके पास कोई मॉड फंक्शन आता है तो उसके अंदर जो domain होता है ना, मॉड हटा दो तो जो फंक्शन है उसका domain और मॉड उस फंक्शन का domain, वो दोनों के दोनों क्या रहते हैं, सेम रहते हैं, क्योंकि मॉड फंक्शन वैल्यूज को सिर्फ पॉजिटिव करता है, आप इनपुट नहीं दे पाओगे ऐसी कंडीशंस पैदा नहीं करता है। इसलिए जो लॉग एक्स का domain वही मॉड, मॉड लॉग एक्स का domain, यानी कि मॉड साइन एक्स का जो domain होगा वो क्या होगा, साइन एक्स के domain के बराबर होगा। तो मॉड के अंदर आपका जो फंक्शन है उसका domain जो है वही domain आपका मॉड ऑफ दैट फंक्शन रहने वाला है। ये भी एक ऑब्जर्वेशन है। ये चाहता तो मैं पहली लाइन में बोल देता कि देखो बच्चों ऐसा याद कर लो, जो फंक्शन का domain होता है वही मॉड ऑफ दैट फंक्शन का domain भी होता है, बट ये चीजें हम ऑब्जर्व करें तो ज्यादा बेहतर रहता है। तो यहां पर हम देख चुके हैं कि domain के केस में मॉड मत देखो, फंक्शन का domain देखो, वही आपका domain होने वाला है। बट रेंजेस में यहां चेंज आ जाते हैं। अब रेंज को अगर मैं देखूं यहां पर तो वो क्लियरली मुझे शो हो रहा है जीरो से लेकर इंफिनिटी।
जो रेंज लॉग एक्स की रेंज क्या थी, ऑल रियल नंबर, बट यहां पर हो जाएगी वो जीरो से लेकर इंफिनिटी। तो अब सारी ऑब्जर्वेशंस को अगर मैं एक्यूमुलेट करूं तो मुझे एक चीज समझ आ रही है, जिस जिस फंक्शन की रेंज ऑल रियल नंबर आई है, ऑब्जर्वेशन से ढूंढेंगे, ठीक है, जिस जिस फंक्शन की रेंज ऑल नंबर आई है, से फॉर एग्जांपल जो पॉलिनोमियल फंक्शन थे, पॉलिनोमियल फंक्शन थे जो, ठीक है, odd degree, odd degree polynomial functions जो थे हमारे, इनकी रेंज क्या रही थी, ऑल रियल नंबर, ठीक है। और लॉग एक्स की जो रेंज है, लॉग एक्स का जो रेंज है वो भी क्या है, ऑल रियल नंबर। तो जिस जिस फंक्शन की रेंज ऑल रियल नंबर आ रही है, अगर उन फंक्शंस के आगे मॉड लग जाए तो उनकी रेंज क्या हो जाती है, सिंपली आर पॉजिटिव, क्योंकि वो जीरो से स्टार्ट करेगा, क्योंकि वो स्टार्ट कहां से करेगा, जीरो से स्टार्ट करेगा और all the way to infinity जाएगा, काम खत्म, ठीक है। कितना सिंपल है देखो, हो गया लॉग मॉड एक्स भी हो गया हमारे पास। अब बढ़ते हैं आपके पास क्या बचा, एक्सपोनेंशियल फंक्शन, ठीक है। एक्सपोनेंशियल फंक्शन देखते हैं हम लोग। तो भाई यहां पर exponential function a to the power x, उसका मॉड लगा देते हैं। तो यहां पर एक्सपोनेंशियल फंक्शन का graph हमारा कैसा था, कुछ इस प्रकार था, ठीक है। तो अब अगर मैं एक्सपोनेंशियल फंक्शन का मॉड देखूं, ठीक है, तो मैं इसको और graph को देखूं तो मैं क्लियरली लिख सकता हूं this is equal to a to the power x, क्योंकि सारी y की वैल्यू पॉजिटिव है, सारी y की वैल्यू पॉजिटिव है, तो यानी कि जो इसका domain और रेंज है, इसका domain क्या था, ऑल रियल नंबर, रेंज क्या था, आर पॉजिटिव, ठीक है, आर पॉजिटिव था जिसमें जीरो इंक्लूडेड नहीं था, तो मैं आर पॉजिटिव नहीं लिखूंगा, मैं इसको लिखूंगा जीरो टू इंफिनिटी। तो ये मॉड ए एक्स का जो domain होगा that will be real number and range होगा zero to infinity, zero not included, काम खत्म। देखो कितना सिंपल सा लॉजिक है। तो ऑब्जर्व करके हम चीजों को आसानी से सीख सकते हैं, लेकिन उनको याद करके पता नहीं कहां से हम लोग इनके अंदर सॉल्व करने के तरीके लेकर आते हैं, कुछ ऐसा नहीं है, ठीक है। यहां पर सिर्फ आपको ज्ञान लेना है, नेचर को ऑब्जर्व करके जो मैथमेटिक्स आपको आता है उसको एज अ लैंग्वेज यूज करना है, फर्दर आपकी लैंग्वेज और इंप्रूव होगी क्योंकि मैथमेटिकल नॉलेज आपको और ज्यादा मिलनी स्टार्ट हो जाएगी। अब यहां पर ये हमारा मॉड फंक्शन होता है फिनिश। अब दो छोटे-छोटे फंक्शंस हैं उनको भी देख लेते हैं। एक है आपका, ये टाइम पास फंक्शन बोलता हूं मैं इनको, ठीक है, ज्यादा उनका रोल नहीं है बट हमारे सिलेबस में है इसलिए हम देख लेते हैं सिग्नम फंक्शन, ठीक है, सिग्नम फंक्शन। तो सिग्नम फंक्शन एक स्प्लिट फंक्शन है जो कि आपके कांस्टेंट फंक्शन को स्प्लिट करके बनाया गया है, in which f of x is equal to plus one, zero, minus one, if x is greater than zero, if x is equal to zero, if x is less than zero, ठीक है। तो अब इस फंक्शन को अगर हम देखें, ये फंक्शन बनाया ज-, गया है बस आपकी domain रेंज की ज्ञान को समझाने के लिए, ठीक है। तो जब x की वैल्यू जीरो, ठीक है, तो फंक्शन की वैल्यू जीरो, जब x की वैल्यू जीरो से आगे तो यहां पर ये एक गैप वाला गोला बनाया है मैंने, तो ये वाला पॉइंट इंक्लूडेड नहीं है और वन के आगे ये ऐसे बढ़ जाएगा और x की वैल्यू जब नेगेटिव होगी तो इस तरफ ये बढ़ जाएगा, तो ये जीरो इंक्लूडेड नहीं है, बाकी सारे इंक्लूडेड हैं, यहां पर जीरो इंक्लूडेड नहीं है और माइनस वन इंक्लूडेड है। तो क्लियरली इसकी domain क्या आ गई, ऑल रियल नंबर, रेंज क्या आ गया, एक सेट बनेगा one minus one comma zero comma plus one, काम खत्म। वो तो फंक्शन के अंदर ही मुझे रेंज नजर आ रही है, ठीक है। तो ये रहा आपका सिग्नम फंक्शन।
अब आते हैं आपके एक पार्ट पे, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन, ठीक है। ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन, इसको भी हम लोग देख लेते हैं। ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन, ठीक है, ये क्या होता है? ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन आपके, ठीक है, इंटेलिजेंट क्वेश्चंस बनाने में यूज होता है, ठीक है। जब हम क्वेश्चन वाले सेक्शन में देखेंगे, f of x is equal to, जैसे मॉड के लिए ये सिंबल था, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन के लिए ये क्लोज्ड ब्रैकेट वाला सिंबल यूज होगा, तो वो कुछ इस तरीके से लिखा जाएगा। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अगर x की वैल्यू, x की वैल्यू इंटीजर है, लेट्स से 3, तो greatest integer of 3 will be 3। x की वैल्यू माइनस सेवन है तो greatest integer of minus seven will be minus seven, ठीक, काम खत्म। यानी कि यहां पर ग्रेटेस्ट इंटीजर, इंटीजर है अगर, तो वो इंटीजर ही रहने वाला है। लेकिन अगर वैल्यू है 2.37, ठीक है, 2.37, तो आपको इस पूरे पार्ट के अंदर, इस पूरे नंबर के अंदर जो यहां पर इंटीजर वैल्यू है, ठीक है, जो यहां पर इंटीजर वैल्यू है, चाहे 2.37 हो या 2.99 हो, सिर्फ इंटीजर वैल्यू को देखो, सिर्फ इंटीजर वैल्यू को देखो। यानी कि बेसिकली जो भी x की वैल्यू आपके पास है उसके लेफ्ट साइड में, नंबर लाइन पे जो लेफ्ट साइड में पहला इंटीजर आ रहा है वही उसका आउटपुट होगा। तो यानी कि ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन अगर मैं लेता हूं 2.37 तो रिजल्ट आएगा 2, ठीक है, 2.99 लेता हूं तो आंसर आएगा 2। यानी कि इस नंबर के, इस नंबर के लेफ्ट साइड में जो पहला इंटीजर आता है वही आपका आउटपुट बन जाएगा, ठीक है। अब इसी चीज को ना हमें नेगेटिव जोन में थोड़ा ध्यान से देखना होता है। अगर लिखा है माइनस टू पॉइंट थ्री थ्री तो नंबर लाइन को देखो, यहां पे है माइनस टू, यहां पे है माइनस थ्री, और माइनस टू पॉइंट थ्री थ्री यहां लाई करेगा, यहां पर लाई करेगा। तो इसके लेफ्ट साइड में कौन सा इंटीजर है? माइनस थ्री। तो अगर मैं इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर लूंगा तो the answer will be minus three, as simple as that, ठीक है। तो भाई यहां पर domain तो आप देख ही चुके हो, ऑल रियल नंबर, ठीक है, और रेंज भी आप देख चुके हो। रेंज यहां पर क्या रहेगी? रेंज आपकी रहेगी कि यहां पर रेंज में सिर्फ और सिर्फ इंटीजर वैल्यूज आ रही हैं, रेंज में सिर्फ और सिर्फ इंटीजर वैल्यूज आ रही हैं, तो मैं इंटीजर का सेट ले लेता हूं, ठीक है, x such that x belongs to integers, integers, ये लो भाई domain रेंज निकल गई। कितना सिंपल सी कहानी है। अब हम इस domain रेंज की दुनिया में बहुत अच्छे से पक चुके हैं, ठीक है, अच्छे से चीजों को समझने लगे हैं। अब कुछ बस थोड़े से फंक्शन है, linear by linear, linear by quadratic, इस तरह के फंक्शन जब आते हैं तो इनकी domain रेंज कैसे निकालते हैं उसके ऊपर आपकी नेक्स्ट वीडियो रहने वाली है। उसको देखने के बाद हम लोग कंपोजिट फंक्शन और इनवर्स फंक्शन निकाल के इस पूरे फंक्शन एंड रिलेशंस की जर्नी को कंप्लीट करेंगे, एंड देन फिर क्वेश्चंस देख के ये वाले चैप्टर को हम प्रॉपरली फिनिश करेंगे। और इस चैप्टर को फिनिश करने का मतलब ये नहीं कि वहां पे वो एंड हो जाएगा, फिनिश करने का मतलब है अब इस नॉलेज का यूज हम आगे के चैप्टर्स में करना स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि वहां पर इसकी लैंग्वेज हमें हेल्पफुल होगी और वहां पे वो हमें बहुत ज्यादा मदद करेगी, स्पेशली कैलकुलस के अंदर, ठीक है। तो इस लेक्चर के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। अगर आपको ज्ञान मिल रहा है तो अगेन मैं यही कहूंगा कि प्लीज अपने दोस्तों को इन चीजों को शेयर करना और उनको बोलना कि पूरा लेक्चर देखें, उनको पूरा ज्ञान मिलेगा। और STEM VEDAS के एप्लीकेशन और हमारे यूट्यूब चैनल पर आप जरूर आइए और उसको सब्सक्राइब कीजिए और एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए। सो इस लेक्चर के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। Till then take care, bye bye, जय हिंद।